बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। khadkhadne wali। एक आदमी सूरतुल क़ारिआत की तिलावत कर रहा था जिसका तर्जमा था kharkhraany wali। वो शख्स परेशान हो गया कि यह khadkhadne wali क्या चीज़ है, समझ नहीं आ रही थी। वो उलझता रहा। फिर उसने सोचा क्यों ना किसी अरबी से पूछा जाए कि ये khadkhadne wali का क्या मतलब है। उस आदमी का एक दोस्त अरब का बुद्धू था जो कि सहरा में ख़ैमा लगाकर रहता था। उसने सोचा कि मैं उसी से पूछता हूँ इस khadkhadne wali का मतलब। चुनांचे वो उसके पास गया सहरा में। अभी वो उसके ख़ैमे के पास भी ना पहुँचा था कि उस बुद्धू ने अपनी बीवी को आवाज़ दी कि अल-क़ारिआत अल-क़ारिआत, क्या देखो चूल्हे पे क्या रखा है जो इतना जोश दे रहा है। इसके खोलने से चूल्हे पर रखी हुई चीज़ का ढक्कन खड़खड़ा रहा है। वो आदमी वहीं रुक गया और उसको इस सूरत की समझ आ गई कि अल्लाह पाक ने इस khadkhadne wali से मुराद वो दोज़ख है जो कि आग से उबल रही है और अल्लाह पाक ने उसे क़यामत तक ढका हुआ है। और अल्लाह इंसानों को इस सूरत के ज़रिए समझा रहा है कि तुम्हें क्या मालूम वो khadkhadne wali क्या है, वो उबलती हुई आग है। तो ए इंसान, इस आग से बच जाओ। अल्लाह हमें कैसे अपनी निशानियाँ खोल खोल कर सुना रहा है और हम फिर भी गफलत में पड़े हुए हैं। अल्लाह हमें इस khadkhadne wali से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।